ऐलो स्टुदेंस वेलकम ट्यू स्कौलर्जिला आज के वीडियो में हम साल करेंगे एक प्राक्टिकल प्रॉब्लम जो जुडा हुआ है मशीन R रेट से तो पिछले कुछ वीडियो में मैंने आप लोग को मशीन R के बारे में इंट्रोड obstruction दिया था अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा है तो वीडियो देखने को थोड़ा समझ ले अपने बेस को अच्छा कर ले और आगे वाले वीडियो को अज की वडियो को एकदम ध्यान से देखिए, अगर आप लोग ध्यान से देखोगे, एंड तक देखोगे, तो इंशालला उमीद है मुझे कि आप लोग को आपको easily question भी समझ में आएगा, और दूसरे questions को कैसे attempt करना है, कैसे उसका approach रखना है, वो भी आपको easily समझ में आएगा, ज्यादा tension मत लेना, step by step जो चीज़े आप लोग को मिल रही है, वो समझने की कुश्च करना है, एक साथ सब खाने की कुश्च करोगे, तो पेट भी खरा कर रहा हूं, स्वाल कराने की, अब आप लोग की screen पर question आएगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं, अगर आप लोग के पाद textbook है, तो बहुत अच्छी बाते, नहीं है, तो भी अच्छी बाते, कोई problem नहीं है, देखिए ज़रा क्या लिखा हुआ है, the following particular relates to a new machine, तो नीचे या fixed charges, और दूसरा था हम लोग का running charges, तो machine की जो खरीदते हैं, तो ना तो कोई charges तो नहीं है, कोई expense तो नहीं होता है, क्यूंकि वो हम लोग कोई cassette खरीद रहे हैं, तो वो किसले काम आएगा, तो धान में रखना, जब भी machine का purchase price देगा, ये machine rate के chapter में, तो आप लोग को काम आप लोग को machine का depreciation निकालने के काम आएगा, 11th में हम लोग को depreciation का formula देखे थे, depreciation के question देखे थे, अगर आप लोग को नहीं आदे तो कोई बात नहीं, आज के वीडियो में आप लोग को वापस देप्रीशन का formula भी बताऊंगा, depreciation कैसे calculate करना है, वो भी बताऊंगा, तो देखे लो, purchase, price, installation, दोनों को ऐसा marking कर लो, और लिखे लो, D, D के आगे लिखे लो, running charges, short form में, marking करते रहे न, ताकि हम लोग को काम आए, आगे लिखा हुआ है, rent, तो rent कोन सा होता है, आप लोग का, standing charges, sorry, standing charges, fix होता है न, आगे, general writing, standing charges, 4-man salary, standing charges, insurance, standing charges, उसके बाद लिखा है power और उपर indirectly दियाता है, information के हिसाब से, depreciation, तो पुरा question पढ़ लेने का, और marking कर लेने का, RC या SC, SC मतलब standing charges, RC मतलब running charges, बस इतना ही काम करने का, फिर नीचे पढ़ने का, देखो क्या लिखा हुआ है, the estimated life of machine is 10 years, तो machine की life है, वो कितने साल की है, 10 साल की है, तो ये भी हम value, 10 साल के बाद, at the end of 10th year, is 1 lakh, तो scrap value भी किसले कामाता है, depreciation निकालने के लिए, तो मैंने आप लोग को बदा रहता हुँ, कि ये पूरे जो चैप्टर है, जिसमें दो इचीज आप लोग को सबसादा प्रोब्लम देगी, एक तो depreciation, और दुसरा power, लेकिन दोनों के एक्द to run 20,000 hours in lifetime, अपनी पूरी lifetime में मशीन कितने घंटे चलने वाली है, 20,000 hours, 20,000 hours, clear है, the machine occupies 25% of total area, तो मशीन कितना area occupy करती है, कितना जंगा लेती है, 25%, ठीक है न, तो area के हिसाब से दो चीज़े हम लोग को affect करेगी, question में, कोन गुन सी, उस पर जाकिस टार्मक कर लेने का, क्या second distribution, तो याद होगा, rent हमेशा area के साब साथ है, lighting number of light point के साथ है, अगर light point नहीं दिया है, तो उसको भी area effect करता है, तो इदर धान देना, आगे लिखा है, four men divorce one six time for this machine, और जब four men की salary देखे लिए उस पर देखो, उस पर भी effect आएगा, वो सिर्फ, उसकी salary तो दिया हम लोगे, लेकिन वो इस machine पर सिर्फ one six time देता है, तो उसकी salary अगर पूरा लेंगे, तो का हो जाएगा, रॉंग हो जाएगा, तो यह हो गया, आप लोग का question, जहाँ जहाँ adjustment वाँ पर कर लोगे, अब posting start करोगे, directly आप लोग लिखोगे, पहले standing charges, तो यहाँ पे लिखता हूँ मैं A, standing charges, यह लिखता है, मैंने standing charges, बराबर है, अब standing charges में हमने marking करके रखे, कौन कोनी चीज़ देखो पहले, पहले था आप लोग का rent, बराबर है, तो मैं लिखता हूँ rent, rent कितना दिया हूआ है, 3750, लेकिन वहाँ पे कुछ लिखा हूँ देखे तरिए, rent per quarter, quarter का मतलब होता है, पाव हिस्सा, अब यहाँ पर quarter मतलब, तीन मेहने की बात चली, क्योंकि साल में quarters जो होते हैं, तीन मेहने को एक quarter बगते हैं, ठेक है न, तो तीन मेहना, तीन मेहना, त मतलब, साल में कितने quarter होते हैं, चार, तो हम लुग को कॉस्ट किस में चाहिए, साल में चाहिए, तीन मेहने का दिया हूँ, पर quarter मतलब, थीन मेहने का दिया, हम लूग को कितने minimum अच्हे है, 12 मेह बगते seriousness, 4 से, 12 से मत कर देना, पर month नहीं हा, यह तीन महीने का है, हम लोग उ सिर्फ एरिया कितना परसेंट करती है 25 परसेंट तो आगे और एक चीज आ जाएगी 25 परसेंट यह धान में रखना है तो अब कैलकुलेशन करोगे तो पूरा कैलकुलेटर करना कैलसी से तो कैलकुलेटर अगर आपके पास है तो जब आएगा आप लोका 3750 ही आ जाएगा ठीक मेरे पास कैलकुलेटर है तो मैं लिखता हूं अभी खाहां यूस कहीं गुमा हुआ है मिलने रहे दीखने रहे मुझे नजरों के सामने तो बाद में करता हूं लेकिन फिर में मुझे पता है औरली क्योंकि यह कोशन मैंने बहुत बार कराया है चलिए आगे आते हैं तो मैं लिखता हूं लाइटिंग तो लाइटिंग का जो आप लोग का मौन दिया हुआ है देखिए कितना दिया हुआ है वन थाउजन पर मन्त लिख लेता हूं मैं वन थाउजन पर मन्त अब सिंपल सी बात है यह पर मन्त है तो साल में कनवर्ट करना है हम लोग को पा रहे 25 परसेंट आएगा तो यह हो गया आप लोग का 12000 इंट 25% helps double कि 25 होएगा आप लोग का 3000 को है तो यह हो गया लोग का लाइटिंग कर नमबर पर हो गया थर्ड्डनमबर पर आप लोग का दिया हुआ है लाइटिंग के बाद 4-man salary, 4-man salary, 4-man बतलब supervisor ही होता है, आजग ना, तो 4-man salary कितना दिया, 4-man salary आप लोग की दिया हुआ है, 30,000 per annum, 30,000 per annum, 30,000 per annum, सवाल उटते हैं, सब डारेक्ली आपने per annum देटेंशन क्यों है, लिख दिया होते हैं, लेकिन आप पर जाता है, 4-man सिर्फ अपना time का 1-6th time, जो दितना भी time देता है, इस machine पर सिर्फ 1-6th time देता है, लेकिन वो सिर्फ पूरा time ये इस machine पर नहीं देता है, वोसी 1-6th time देता है, इसलिए 1-6th करना पड़ा हम लोग को, अगर बोलाओ directly question में adjustment नहीं दिया होता, और directly लिखाता है कि 4-man के salary इतनी है, तो फिर आपना directly 30 पूरा लिख देता है, clear है, चलो, 4-man के बाद salary के बाद क्या हम लोग का insurance, तो 4th number पर आएगा आप लोग का insurance, अभी insurance का amount आप लोग का दिया है, लिखो, 3000 पर annum, तो directly दिया हुआ है, और insurance पे कोई effect नहीं था, नीचे भी, तो directly लिख दो 3000 पर annum, पर annum लिख दिया attention नहीं है, convert करने की जुरत नहीं है, फिर उसके बाद departmental overheads, 5th number पे departmental overheads, तो यह भी हम लोग का standing charges होता है, standing मतलब fixed हा, departmental overheads, तो overheads कितना दिया, departmental overheads दि करेंगे, 5000 पर annum, तो यहां पर लिख दीजिए, 5000 पर annum, directly दिया हुआ, convert करने की जुरत नहीं है, उसके बाद लिखा है, consumable stores, 6th number पे, consumable stores, वो कितना दिया हुजरा देखी है, 4000 पर annum, तो यहां पर लिख दिया है, 4000 पर annum, तो यहां पर लिख दिया है, 4000 पर annum, टेंशन न और यहां पर लिखेंगे, total standing charges, total standing charges लिख दिया है, अब इसका total कीचिए, मैं Kelsey लेके आता हूँ, ढून के, कहीं से, जहां पर मेरा बस पड़ा हुआ है, ठीक है, अब लग, आप लोग, इसको screenshot लेना है, photo लेना है, लिखना है, तो लिख सकते हैं, चलिए, calculator आ गया है, 3750, 3000, 5000, 3000, 5000, 5000 और 4000, तो यहां पर लोग का, 23,750, तो मैं यहां पर लिख लेता हूँ, 23,750, यह जो cost है, 23,750, यह जो standing charges आया हम लोग का, वो पूरे साल का है, पर annum का है, हम लोग को इसको किस में convert करने का, end में, पर आर में convert करने का, अब सवाल उठता है कि सर, पर आर में convert कैसे करेंगे, तो एकदम simple सी बात बताऊंगा, वो बात को, इसको का लिताबीज बना के पहन लेना, और हमेशा के लिए याद रखना, जब तक हम लोग यह chapter करेंगे, या आगे भी कुछ चीज़े करेंगे, तो थोड़ा दिमाग में रखना, logic को दिमाग में रख लेगा, तो देखिए, हम लोग लिखेंगे उसके बाद, नीचे लिखेंगे, उसको convert करना है, तो लिखेंगे, standing charges, standing मतलब fixed charges हा, standing charges per hour निकाल रहे, ठीक है, अगर हम लोग को को क कोई चीज, जैसी यह है, यह कितका दिया है, पुरे साल का, और हम लोग को उसको per hour का convert करना है, तो simple सी बात है, एक साल में कितने hour होते हैं, उससे का कर दो, divide कर दो, अगर यह charges हम लोग का per week है, तो एक week में कितने hour से, उससे का कर दो, अगर यह charges हम लोग का total per day का है, तो एक day में कितने hour से, उससे डिवाइड करके इसको convert कर दो, तो अभी यह per year का है, per annum का है, two, three, seven, five, zero, per annum का है, तो simple सी बात है, एक साल में कितने hour से, क्योंकि आर्स में convert करना है उसको, तो एक साल में कितने hour है, उससे डिवाइड कर दो, बराबर है, आप question में ढूना in lifetime, लेकिन in lifetime दिया है, हम लोगों कहाँ यह per annum, साल का चाहिए, तो आप हम लोगों को ढूना पड़ेगा कि lifetime है कितनी, तो वहापे question में देखो गया था, lifetime कितनी है, 10 years, question के उपर ही दियाता, the estimated life of machine is 10 years, तो machine की life कितनी है, 10 साल, तो अब अगर में थोड़ा सा भी logic होगा, simple जिसको का, तो कुछ भी नहीं आता होगा, लेकिन normal आदमी को पुछों, बता देगा, कि 10 साल में machine कितने hours चलती है, 20,000 hours, 10 साल में कितनी, 20,000, एक साल में कितना हो गया, 2,000 hours, प्राबर ना, एक साल में 2,000, 10 साल में 20,000, तो convert कर लेजिए, तो हम लोगों को एक साल कचे, 20,000 hours in years, in one year, clear है, तो हम लोग को आगया, कैसे आया, दिया थाना, 20,000 hours पुरे lifetime में, 20,000 hours पुरे lifetime में, तो पुरे lifetime में 20,000 hours, मतलब lifetime कितनी है, उसकी 10 साल, तो 10 साल में 20,000, तो एक साल में कितना, 2,000, तो एक साल मिल गया, तो हम लोग यहां से क्या कर देंग, उसको divide कर देंगे कित से डिवाइड कर दिया है 2,000 से अब इसको अगर हम लोग डिवाइड करेंगे तो देखे कितना आता है डिवाइड बाय 2,000 तो आते हैं आप लोग का 11.87 अई साथ है 11.875 तो राउंड ओफ करेंगे हम लोग 11.87 पॉइंट के बाद यहां तक राउंड ओफ करना है 2,000 तक तो यह 5 यह 5 से लाज रहता है तो एक बढ़ा जाएड तो यह 11.88 तो दो डेसिमल तक राउंड ओफ कर लेना क्योंके रुपीस पॉइंट के बाद 2,000 तक रहता है चलिए यह हो गया आप लोग का स्टैंडिंग चार्जेज फिनिश हो गया अब आने हैं हम लोग को पार्ट B पे वह लिखना है आप लोग को कर लदिंग चार्जेज अ मतला भागने का या समन्म अ फ्रीजिक अ अ उसमें फ्रें से यहां robots सिं अ चलाने का चार्जेस चेतना याद याद मशीन चलेगी उतना चार्जेस आप लोग को आएगा तो ये मशीन के टायम से जुड़ावा नेता है ये ये मशीन के वर्किंग पर चलने पर चुड़ा रहता है तो चलेए इसमें हम लोगको टोटल 4 चार चारजेस थे पावर था, depreciation था, repair and maintenance था और machine operator salary थी, लेकिन ये question में सिर्फ हम लोग को दो चीज़े दिया हुआ है, तो पहले हम लोग को दिया हुआ है, depreciation, depreciation डायरेक्ली ने दिया हुआ है, indirectly दिया हुआ है, राबर हैं, तो मैंने बोला भी था कि दो चीज़े आप लोग को ये chapter में सब सारा दूख देंगी, बहुत सारी दूख देख सकती है, लेकिन सब सारा दो ही दूख देंगी, एक तो depreciation और एक पावर, दोनों के लिए simple method बता रहा हुँ, ध्यान में रखना, जिंदगी भर के लिए उसको याद रखना, देखिए क्या में बता रहा हुँ, depreciation का formula हम लोग ने बच्पन में पढ़ेते, बच्पन मतला 11th में, 1st standard, क्योंकि वो commerce लोग के लिए 1st standard 11th रहती है, तो depreciation लिखा है आप लोग का, आप लोग को लिखने, depreciation हम लोग किस में निकालेंगे, year में निकालेंगे, ours में निकालेंगे, अब उसका formula क्या था, अगर आप लोग को याद नहीं है, तो मैं लिख देता हूँ, छोटा सा short form में हा, historical cost, या सिर्फ मैं historical cost लिखना हूँ, cost of machine, plus installation charges, minus scrap value, और divide by lifetime, बड़ाबर, लेकिन किस में लेंगे हम लोग ये chapter में, in hours, ठीक है न, क्या-क्या लेंगे, उपर क्या लेंगे, cost of machine, तो machine का cost, अब उसको purchase price से बोले, खरीदने का बोले, कुछ भी अलग-लग बड़ नाम, ये question में purchase price बोला है, कितना है, 4 lakh, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, क्याँ यहाँ पर उन्हों को शो करना है, तो मैं यह जो cost of machine है, कितना है, 4 lakh, लिख दिया, बड़ाबर है, minus नहीं, पहले एड़ है, installation, installation charges question में दिया हुआ, yes, दिया हुआ कितना है, 1 lakh, कभी कभार question में, installation charges नहीं रहेगा, तो simple थी बाते उसको नहीं लिखने का, directly चल दाने का, scrap value पे, दोनों नहीं है, तो सिर्फ एक ही चीज़ से निकालने का, ऐसा ही हो सकता है, अब question में, scrap value भी दिया था, लेकिन वो नीचे दिया था, पहले paragraph में नीचे दिया था, अब लेकिन था, the estimated life of machine is 10 years, and scrap value is to what the time theory is, 1 lakh, तो scrap value भी कितनी है, 1 lakh, बराबर है, और divided by क्या दिया है आप लोग का, machine lifetime, बराबर ना, in hours, तो machine की lifetime कितमे, hours में चाहिए आप लोग को, machine की life कितमें चाहिए, आप लोग की ट्वेंटी थाउज़न, जिया था लोग लिखा रहा पर, कि machine is expected to run 20,000 hours in lifetime, तो नीचे का कर देंगो, उसकी lifetime में कितने hours चलती मशीन, 20,000, तो यह हो गया conversion, कभी का बार हम लोग को विल्टा जिया रहता है, एक साल का जिया रहता है, तो हम लोग को पूरी जिंदगी में मशीन की चलती, वो निकालना चाहिए हम लोग को depreciation के लिए, और यहां पर क्याचिए एक साल में है, अभी क्यूंकि यहां लोग का परहनम ता तो एक साल का चाहिए था, ठीक है, तो वो देहान में रखने का, यहां पर हम लोग को machine की running एक साल में कितना चलती है यहां पर चाहिए और पुरी जिंदगी में कितना चलती है, वो depreciation में चाहिए, clear है, तो लिग दिया मैंने, अब इसको जब divide करेंगे हम लोग कट करेंगे तो यह हो जाएग आप लोग का 4 lakh यह तो निल हो गया, यह तो आप लोग का 20, यह तो आप लोग का 20, यह तो आप लोग का Rs में ही है क्योंके आप लोग का Rs से ही डिवाइड करें तो directly लिख दो 20, clear है कौन से कॉलम में Rs में, मैंने बहुला भी था कि यह सब चीजे आप लोग कर, standing charges आप लोग इसमें निकालना पर आनम में, और जो running charges इसमें निकालना आप लोग पार आर्स में, तो चलिए, next देखिए आप लोग का second, second है आप लोग का power, यह अलग दुख है एक power, अब सब लोग को tension आते के सरे power कैसा निकालते, mostly students, depreciation भी कर लेते easily, लेकिन power में ना फज आते, क्योंकि उलोग ना जो logic बताता हूं, मैं उस पे धान तो देते नहीं है, और पता नहीं क्या दिमाग लगाते, अल्ला ही बढ़ जाने, उलोग ही समझे क्या दिमाग लानी कोशी करते, लेकिन मैं एकदम simple बताता हूं, फिर क्या दिमाग लगाते, समझे नाते, मैं जो बोल रहा हूं, उस पे ही धान रखना, तो पहले याद अखना, कि पावर निकालने के लिए, आप लोग लिख के ले लो, हाँ, दो चीज़ें हम लोग को, दो चीज़ों को मल्टिप्लाय करना है, पहला जो है आप लोग का, क्या थिंईट बोलाओ है आप लोग को कि पहले आज है, उस का ल भ्लोग को लिख के ले लो हो, हाँ, हिंदी में चाहिए, तो हम लोग को यहां चाहिए, हाँ, क्या बोला मैंने, कि एकड़ ने मशीन चलानी को कितना यूनिट बोल आता है, मशीन एक गड़ चलेगी, तो कितना वह हम लोग को यहां चाहिए अपस लिख लो हां मशीन एक गहंटा चलेगी तो कितना बिल आएगा कितने यूनिट बील आएगा ठीक है तो कितने इंट भीलाएगा तो कोशन में दिया हुए पावर तू यूनिट्स पर आर क्लेर्ली मेंशन लिखा देखो कोशन में वर अब ह तो पहला काम हो गया हम लोक का पहला काम क्या है कि एक आर में कितना यूणिट बिलाता है हो जाहिए हम लोग को क踏मलोग को सब्सक्राइब कर दुश्रा हो यूनिट को सब्सक्राइब काइच है ओर target when you यहां पर लिख रहा हूं यूनिट्स इन आर्स बराबर है एक घंटा मशीन चलेगी तो कितना यूनिट विल आएगा यहां पर चाहिए एक घंटा में कितने उनिट्स और एक यूनिट का कॉस्ट क्या है वह हम लोग को पता करना है तो कॉश्चन में देखो दिया है 50 पैसा प करना पड़ेगा ठीक है तो यह हो गया आप लोग का तो मतला वन रूपीज है वापस रिपीट कर देरों आप लोग को क्या चाहिए पहले चाहिए आप लोग को मशीन एक घंटा चलेगी तो कितना यूनिट विल आएगा वह यहां पर लिखने का पहले एक यूनिट का कॉस को सकता है तो दो चीज़े आ रखना कभी पावर में प्रॉब्लम नहीं आएगा तो यह हो गया आप लोग का सारी चार्जेस फिनिश अब आप लोग को टोटल करना है टोटल करने के बाद जो आप लोग का सी आता है उसको हम लोग बोलते हैं मशीन और रेट अब मराबर है अब मशीन और रेट थोड़ा उपर नीचे हो सकता है स्ट्रेट लाइंग में नहीं हो सकता है तो जान देना तो इसा दिखता नहीं थोड़ा हां माफ करना मेरको देखो क्या कर लिखे तो वहां पर दिखा 20 21 और 11 के तो 32 32.88 बराबर है तो यहां पर लिख लेता हूं मैं 32. 32.88 तो मतलब अगर मशीन एक घंटा चलीगी तो हम लोग को 32 रुपे 88 पैसे ट्वें 30 रुपीज 32 रुपीज 88 पैसे हम लोग को क्या होगा कॉस्ट पड़ेगा तो यह हो गया हम लोग का मशीन आर रेट के कम्पिटेशन का कोश्चन जो भी चीज़े मैं बता है अगर स्क्रीन शॉट लेना है तो ले लीजिए मेरा थोड़ा कुछ इंट्रेक्शन से पहले तो अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्ते से ज़रूर शेयर कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक और कोशन लेके थैंक यू परी मच्छ